हेलो फ्रेंड्स वेलकम तू नेक्स जेन आईयर सीटिस यूटूब चैनल तो आज के इस वीडियो में हम आपके साथ रेलवे जुड़ी एक और जानकारी सेर करने जा रहे हैं जी हां दोस्तों कि आप जानते हैं ट्रेंड में आत्रा को दोयान मिलने वाले चार सुवधाओं के बारे में अगर नहीं जानते तो आईये आज हम आपको इसी के बारे में बताते हैं ऐसे में कोई अपने वाहन से, कोई बस से, तो कोई हवायात्रा भी करता है। लेकिन इस बात से बिलकुल इंकार नहीं किया जा सकता कि भात की एक बड़ी अबादी भाती ट्रेन में सफर करती है। जी हां दोस्तों, इसके पीछे कई कारण हैं, जिनमें ज्यादा दूरी का सफर कम समय में तैय हो सकता है, कमफर्ट सीर्ट साथी सचाले की सुवधा आदी सामिल है। वहीं ट्रेन में सफर करने के लिए आपको टिकट लेना होता है और फिर आप आत्रा कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि भारते ट्रेन में आपको कुछ सुवधाय मुफ्ट में मिलती हैं। शायद नहीं तो चली जानते हैं कैसी कौन से सुवधाय हैं जो आपको मुफ्ट में मिलती हैं। तो अगर हम बात करें पहले नомबर पर तो दोस्तों आपको बता देख जाती है तो उसे धवा रेलवे की तरफ से दी जाती है इसके लिए आपको टी-टी से दवा मांगने होगी और उसे आपको ये धवा देनी होगी वहीं अगर दूसरे नमबर की बात के तो दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दे कि अगर आप इस टेशन गे और आपको पता चलता है कि आपकी टेंड किसी कारण वस लेट है तो आप वेटिंग रूम में जाकर आराम कर सकते हैं और ये सुवधय आत्रियों को रेलवे की तरफ से बिलकुल फिर दी जाती है बस आपके पास वैद टिकट होना चाहिए फिर आप AC की टिकट पर AC वेटिंग रूम और स्लीपर की टिकट पर नौन AC वेटिंग रूम में बैठ सकते हैं इनके लावा तीसरे नंबर पर आप रेलवे स्टेशन पर वाइफाई का बलुफ्त उठा सकते हैं और इसके लिए आपको पैसे नहीं देने होते क्योंकि रेलवे सुवधय अपने यात्रियों को मुफ्त में देता है वहीं ज़्यादा तेरे स्टेशन में वाइफाई की सुवधा मौजूद है इनके लावा चौते नंबर पर रेलवे स्टेशन पर यात्री क्लॉक रूम के सुवधा कलाब भी बिल्कुल मुफ्त मुठा सकते हैं बस इसके लिए आपके पास वैलेट ट्रिकेट होनी चाहिए और इसके बाद आप अपना समाने स्टेशन पर बने क्लॉक रूम में जमा करवा सकते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको ये कपर पसंद आई हो तो वीडियो को राइकन सेर केजिए और रेलवेज जुड़ी और जानकारियो के लिए हमारे नेक्स चेन आई एर सीटीस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब केजिए थैंक्स वाचिंग दिस वीडियो